तो आइए सबसे पहले हम समझते हैं कि अंश पूंजी कहते किसे हैं। तो देखिए, पूंजी से तात्पर्य उस धनराशि से है जो कंपनी के चल तथा अचल संपत्ति के क्रय के लिए प्रयोग में लाई जाती है। इस प्रकार जब कंपनी अपने अंशों का निर्गमन करके पूंजी प्राप्त करती है तो उसे अंश पूंजी कहते हैं। देखिए, पूंजी का पूंजी का जो प्रयोग है वो व्यवसाय में क्यों किया जाता है कि व्यवसाय को चलाने के लिए जो भी चीज़, जो जो भी संपत्तियाँ हमें खरीदनी पड़े, उस, उन संपत्तियों को हम उस पूंजी की सहायता से आराम से खरीद सकें और अपने व्यापार का आराम से संचालन कर सकें। तो उसी प्रकार से जब कोई कंपनी अपनी पूंजी कैसे प्राप्त करती है, अंशों का निर्गमन करके। अभी हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि अंश किसे कहते हैं। तो जब कोई कंपनी अपने अंशों के द्वारा पूंजी प्राप्त करती है तो इस वजह से उसे हम लोग क्या कहते हैं, अंश पूंजी कहते हैं। पूंजी है वही चीज़, पूंजी मतलब पैसा ही है, लेकिन वो पूंजी कैसे प्राप्त हो रही है, अंश के माध्यम से प्राप्त हो रही है, यानी कि शेयर को बेच करके प्राप्त हो रही है, तो इसलिए इसे हम लोग क्या कहेंगे, अंश पूंजी कहेंगे। उसके बाद है कि कंपनी की अंश पूंजी जो होती है उसे प्रायः हम लोग निम्न वर्गों में बांट सकते हैं। जैसे सबसे पहला हमारा आता है अधिकृत, रजिस्टर्ड या अंकित पूंजी। ये हमारी पूंजी का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा या फिर आप कह लीजिए सबसे पहला चरण है। तो अधिकृत, रजिस्टर्ड या अंकित पूंजी कहते किसे हैं? तो कंपनी अपनी दीर्घकालीन व्यापार की भविष्य की संभावनाओं के आधार पर पूंजी की जिस अधिकतम सीमा, ठीक है, अधिकतम सीमा का निर्धारण करती है, वही कंपनी की अधिकृत पूंजी है। क्योंकि इसी पूंजी के साथ कंपनी की रजिस्ट्री होती है, अतएव इसको रजिस्टर्ड पूंजी भी कहते हैं। पार्षद सीमा नियम में अंकित होने के कारण यह अंकित पूंजी कहलाती है तथा कंपनी इस पूंजी से कम पूंजी के लिए अंश निर्गमित करती है, अतः इसे नाम मात्र पूंजी भी कहते हैं। तो देखिए, जो कंपनी की अधिकृत पूंजी होती है इसे अधिकृत क्यों कहते हैं? क्योंकि जो हमारी कंपनी है वो इससे अधिक पूंजी जो है वो निर्गमित नहीं कर सकती। कंपनी क्या है, वो देखती है कि उसको भविष्य में जितने साल तक अपनी कंपनी चलानी है उतने वर्षों में उसे कितनी, मतलब अधिकतम कितनी पूंजी की जरूरत पड़ सकती है, उस अधिकतम पूंजी से वो अपनी कंपनी को क्या करती है, रजिस्टर्ड करती है, ठीक है, अपनी कंपनी की रजिस्ट्री कराती है। तो वो अधिकतम सीमा होती है कंपनी की, इसलिए उसे अधिकृत कहते हैं। और क्योंकि उसी पूंजी के साथ, उसी अधिकतम पूंजी के साथ कंपनी की रजिस्ट्री होती है, यानी कि जब कंपनी की हम लोग पंजीकरण कराते हैं तो इस अधिकतम पूंजी को वहाँ पे दर्ज किया जाता है, तो इसलिए इसे रजिस्टर्ड पूंजी कहते हैं। और अंकित पूंजी क्यों कहते हैं? क्योंकि जो पार्षद सीमा नियम, जो कंपनी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है, उसमें ये पूंजी को अंकित किया गया। जिस प्रकार साझेदारी संलेख में साझेदारी फर्म की पूंजी अंकित होती थी, सेम उसी तरीके से जो कंपनी का पार्षद सीमा नियम है उसमें कंपनी की पूंजी अंकित होती है, तो इसलिए इसे अंकित पूंजी भी कहते हैं। और क्योंकि कंपनी इससे ज़्यादा पूंजी निर्गमित नहीं कर सकती है, हमेशा कंपनी क्या करती है, इससे कम ही पूंजी निर्गमित करती है, या फिर अगर उसे बहुत ज़रूरत है तो वो जो जितनी पूंजी उसने अंकित की है, अधिकृत की है, उतनी पूंजी निर्गमित कर सकती है, उससे अधिक पूंजी निर्गमन करने का अधिकार उसे नहीं है, इसलिए इसे नाम मात्र पूंजी भी कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया पहला जो हमारी कंपनी की पूंजी होती है। दूसरा है निर्गमित पूंजी। निर्गमित पूंजी किसे कहते हैं? तो अधिकृत पूंजी का वह भाग जो जनता को अंश खरीदने के लिए निर्गमित किया जाता है, निर्गमित पूंजी कहते हैं। यह आवश्यक नहीं है कि समस्त पूंजी एक बार में ही निर्गमित कर दी जाए, बल्कि कंपनी अधिकृत पूंजी में से अपनी आवश्यकता अनुसार धीरे-धीरे पूंजी निर्गमित करती है। उदाहरण जैसे आप समझ सकते हैं कि मान लीजिए किसी कंपनी की जो अधिकृत पूंजी है वो 20 लाख रुपए है, जो कि 100 रुपए के 20,000 अंशों में विभाजित है, यानी कि कंपनी के अंश कितने हैं टोटल 20,000 हैं, और वो कितने रुपए के एक अंश जो है उसका वो 100 रुपए का, इस हिसाब से उसकी टोटल अंश पूंजी कितने की हुई, 20 लाख की हुई।
तो कंपनी जो है वो केवल अपने दस हज़ार अंश जनता को निर्गमित कर रही है। तो यहाँ पर जो निर्गमित पूंजी होगी वो कितने की? दस लाख, यानी कि दस हज़ार अंश और एक अंश सौ रुपये का। इस हिसाब से उसकी जो निर्गमित पूंजी है वो कितने की हुई? दस लाख की हुई। ठीक है, तो निर्गमित पूंजी सिंपली होती क्या है? तो जितनी कंपनी को जितनी पूंजी की आवश्यकता है उतनी पूंजी जो है वो कंपनी क्या करती है, अपनी जो अधिकृत पूंजी उसकी थी उसमें से वो उतनी पूंजी जनता को देती है, जनता के पास भेजती है ताकि जनता उसे खरीद सके। ठीक है, तो कंपनी द्वारा जनता के पास जितनी जो अंश है या फिर जितनी पूंजी है वो खरीदने के लिए निर्गमित की गई है, निकाली गई है, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, निर्गमित पूंजी। और निर्गमित पूंजी जो है वो हमारी अधिकृत पूंजी के बराबर हो सकती है, कम हो सकती है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं हो सकती है। ठीक है, अब इसके बाद है अनिर्गमित पूंजी। ये हमारी निर्गमित पूंजी का ही दूसरा हिस्सा है, यानी कि जो अधिकृत पूंजी का वो हिस्सा जो कि कंपनी द्वारा अभी जनता के सामने प्रस्तुत नहीं किया गया, यानी कि जनता को खरीदने के लिए नहीं भेजा गया है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, अनिर्गमित पूंजी। जैसे अभी हमने देखा कि बीस हज़ार अंश थे जिसमें से दस हज़ार कंपनी ने निर्गमित किए हैं तो वो निर्गमित पूंजी होगी, और बाकी जो दस हज़ार अंश कंपनी ने निर्गमित नहीं किए हैं वो अनिर्गमित पूंजी होती है। ठीक, उसके बाद तीसरी पूंजी जो है हमारी वो है प्रार्थित पूंजी। तो प्रार्थित पूंजी क्या होती है? तो निर्गमित पूंजी का वह भाग जो जनता द्वारा खरीद लिया जाता है उसे प्रार्थित पूंजी कहते हैं। यदि संपूर्ण निर्गमित पूंजी जनता द्वारा खरीद ली जाए तो प्रार्थित पूंजी निर्गमित पूंजी के बराबर हो जाएगी। प्रार्थित पूंजी निर्गमित पूंजी से कम हो सकती है या बराबर हो सकती है, लेकिन अधिक नहीं। देखिए, प्रार्थित पूंजी को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं सब्सक्राइब्ड कैपिटल। सब्सक्राइब्ड, सब्सक्राइब का मतलब क्या हो गया एक तरीके से कि आपने उसे खरीद लिया है, ठीक है, आपने उसे एक्सेप्ट कर लिया। जैसे मान लीजिए कि जब हम जब कोई कंपटीशन का एग्ज़ाम होता है तो उस एग्ज़ाम में क्या होता है कि उस एग्ज़ाम के लिए जो कंपटीशन की संस्था होती है वो अपनी जो है एप्लीकेशन जारी करती है कि आप इस एप्लीकेशन को भर सकते हैं। तो उसने तो एप्लीकेशन जारी कर दिया कि जितने लोग चाहे उतने लोग भर सकते हैं। तो जितने लोग उस एप्लीकेशन को भरेंगे, यानी कि उस एप्लीकेशन को उन्होंने क्या किया, प्रार्थित यानी कि सब्सक्राइब एक तरीके से कर लिया। तो उसी तरीके से यहाँ पे क्या कि कंपनी ने क्या किया कि अपने अंश मार्केट में निकाल दिए कि जनता आप इसे खरीदिए और उसकी कंपनी में अपनी पूंजी लगाइए। तो उस निर्गमित पूंजी में से, यानी कि कंपनी ने जितनी पूंजी मार्केट में भेजी है उस पूंजी में से जनता ने जितनी अंश को खरीदा है, जितनी पूंजी को एक्सेप्ट किया है, उसे हम लोग कहते हैं प्रार्थित पूंजी। इसलिए प्रार्थित पूंजी जो होती है वो निर्गमित पूंजी का हिस्सा होती है। ठीक है, ये निर्गमित पूंजी का हिस्सा होती है और यही वजह है कि प्रार्थित पूंजी निर्गमित पूंजी से या तो कम हो सकती है या तो बराबर, लेकिन अधिक नहीं हो सकती है। ठीक, इसके बाद है याचित पूंजी। याचित पूंजी किसे कहते हैं? तो प्रायः कंपनी निर्गमित अंशों की संपूर्ण राशि एक साथ न मांगकर कई किश्तों में मांगती है। ये किश्तें जो है वो याचनाएं कहलाती हैं। अतः निर्गमित अंशों पर कंपनी जितनी राशि की याचना करती है उसे याचित पूंजी कहते हैं। देखिए, याचित पूंजी का मतलब ये हुआ कि जैसे जब जनता ने अंश खरीद लिए, ठीक है, जनता ने अभी क्या किया, अंश खरीद लिए, तो उसके बाद कंपनी क्या करती है, अगर उसको कंपनी अधिकतर क्या करती है कि एक साथ पूरी रकम अंश की जो जैसे एक अंश सौ रुपये का है तो कंपनी एक साथ पूरा सौ रुपये नहीं मांगती। कंपनी क्या करती है उसको कुछ हिस्सों में डिवाइड करती है, मतलब दो चार बार में कुछ कुछ पैसा लेकर के उस सौ रुपये को पूरा ले लेती है, जैसा जैसा उसे अपनी ज़रूरत पड़ती है उस हिसाब से। जैसे मान लीजिए कि उसने जब आपने खरीदा होगा अंश तो बीस रुपये का आपने अंश खरीदा, फिर बाकी जो अस्सी रुपये रह गए उस अस्सी रुपये को कंपनी जो है वो चार बार में आपसे बीस बीस रुपये करके मांग सकती है। तो उसे ही कहते हैं याचना करना, यानी कि जब कंपनी बीस रुपये आपसे पहली बार मांगेगी तो उसे याचित पूंजी कह गए, फिर दूसरी बार मांगेगी तो वो याचित, यानी कि जितनी बार कंपनी आपसे जो अंश की रकम जितनी मांगेगी उसे ही याचित पूंजी कहते हैं। और याचित पूंजी जो याचना है वो कंपनी किस अंशों पे कर सकती है, जो कि खरीदा जा चुका है, यानी कि जनता ने जिन अंशों को खरीदा है, यानी कि जो हमारी प्रार्थित पूंजी है उसी में से जो है कंपनी क्या कर सकती है कि उन पर अपनी अंशों की रकम मांग सकती है। ठीक, इसी का दूसरा हिस्सा होता है अयाचित पूंजी। अयाचित पूंजी मतलब क्या कि प्रार्थित पूंजी यानी कि खरीदी हुई अंश का वह भाग जो कंपनी द्वारा अभी नहीं मांगा गया, यानी कि जैसे सौ रुपये का अंश है, आपने सौ रुपये का एक अंश खरीद लिया, कंपनी ने अभी तक आपसे सिर्फ और सिर्फ पचास रुपये लिए हैं, पचास रुपये वो बाद में मांगेगी या फिर अभी उसने नहीं मांगा है, तो जो पचास रुपये अभी कंपनी ने नहीं मांगा है उसे अयाचित पूंजी कहते हैं। इसके बाद हमारा पांचवा पूंजी है चुकता पूंजी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक तरीके से आप इसे कह सकते हैं, हमारी पूंजी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। वैसे तो सारे हिस्से ही महत्वपूर्ण हैं क्योंकि एक दूसरे के बिना सारे हिस्से ही क्या है, अपूर्ण कहलाएँगे। तो चुकता पूंजी होती क्या है, तो याचित पूंजी का वह भाग जो अंशधारियों द्वारा कंपनी को विभिन्न याचनाओं में चुका दिया जाता है उसे चुकता पूंजी कहते हैं। सिंपल सा मतलब है कि जैसे कंपनी ने अपना अपने सौ रुपये का अंश जो उसने बेचे थे उसमें से बीस रुपये कंपनी ने मांगा, तो बीस रुपये जो कंपनी ने मांगा उसमें से अगर उसे बीस रुपये पूरे मिल गए तो वो बीस रुपये उसकी चुकता पूंजी कहला गई, और अगर बीस रुपये उसे पूरे नहीं मिले, उसे सिर्फ अट्ठारह रुपये मिल रहे हैं तो हम लोग अट्ठारह रुपये को चुकता पूंजी मानेंगे, यानी कि उसे हमने कितना चुकाया है, अट्ठारह रुपये चुकाया। तो जितनी, यानी कि जितना कंपनी ने मांगा उसका जो हिस्सा कंपनी को मिला है वो, वो हिस्सा पूरा भी हो सकता है और कुछ कम भी हो सकता है। तो जो हिस्सा कंपनी को चुका दिया गया है जनता की तरफ से उसे हम लोग क्या कहते हैं, चुकता पूंजी कहते हैं। अब उसके बाद एक लास्ट पूंजी बची है जो कि इंपॉर्टेंट ही है, वो है हमारी संचित पूंजी। संचित पूंजी क्या होती है, तो कंपनी अधिनियम 2013 की धारा पैंसठ के अनुसार एक असीमित दायित्व वाली कंपनी जिसके पास अंश पूंजी है, सीमित दायित्व वाली कंपनी में परिवर्तन के समय, ये ध्यान रखिएगा कि अगर असीमित दायित्व वाली कंपनी है वो अपनी कंपनी को सीमित दायित्व वाली कंपनी में परिवर्तित कर रही है तो उस समय संचित पूंजी रख सकती है। इस दशा में कंपनी एक प्रस्ताव द्वारा अपनी अंश पूंजी को बढ़ा सकती है और यह निश्चित करती है कि बढ़ी हुई पूंजी का कोई भाग या अयाचित पूंजी का कोई भाग कंपनी के समापन की दशा में ही मांगा जा सकता है। संचित पूंजी समापन की दशा में केवल लेनदारों के लिए ही उपलब्ध रहती है, यानी कि अगर कोई कंपनी असीमित दायित्व वाली कोई कंपनी अपना परिवर्तन सीमित दायित्व वाली कंपनी में कर रही है तो उस टाइम पे वो एक प्रस्ताव पास करके अपनी जो अधिकृत पूंजी पहले से है उसको और बढ़ा सकती है और जो बढ़ी हुई पूंजी है उसको वो क्या कर सकती है, संचित करके रख सकती है। कब, जब कंपनी की समापन की दशा होगी उस टाइम के लिए। जैसे एक तरीके से होता है ना कि हम लोग पहले से रिस्क के लिए कुछ ना कुछ रिजर्व करके रखते हैं, तो सेम वही कंडीशन है कि कंपनी क्या कर सकती है कि उस अंश पूंजी के कुछ हिस्से को समापन की दशा में उपयोग करने के लिए रख सकती है और वो पूंजी जो है वो सिर्फ और सिर्फ लेनदारों के लिए उपलब्ध होगी, बाकी और किसी के लिए नहीं, यानी कि उससे वो अपने लेनदारों का भुगतान करेगी। ठीक है, वही एक तरीके से लेनदार ही उस टाइम कंपनी के समापन के टाइम कंपनी के दायित्व होते हैं, तो उस टाइम उसका जो उस अंश पूंजी जिसने जिसको उसने रिजर्व करके रखा है उसका यूज़ वो क्या करेगी, लेनदारों के भुगतान करने के लिए करेगी। तो ये हमारे सिंपल सा था अंश पूंजी और उनका जो वर्गीकरण किया गया है वो इसी के आधार पे हम लोग को आगे अपने सारे क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। लेकिन क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि जो अंश का निर्गमन होता है वो किस प्रकार किया जाता है। तो अंशों का जो निर्गमन होता है वो हमारा सबसे पहले कि इसके तीन तरीके होते हैं। पहला है सम मूल्य पर। सम मूल्य का मतलब क्या हो गया कि जब company अपने अंशों का निर्गमन उसके अंकित मूल्य पर करती है तो इसे अंशों का सम मूल्य पर निर्गमन कहते हैं। सिंपल सा मतलब है जैसे सौ रुपये के अंकित मूल्य वाले अंश को सौ रुपये पर निर्गमित करना ही क्या कहलाता है, अंश सम मूल्य पर निर्गमन। मतलब कि जब हम लोग अंश खरीदते हैं तो एक company company जो है वो एक हमें पेपर जो अंश खरीद रहा है उसे एक पेपर देती होगी, एक डॉक्यूमेंट देती होगी, यानी कि एक तरीके का सर्टिफिकेट देती होगी कि आप इस अंश के जो है वो मालिक हैं। तो उस सर्टिफिकेट पे उस अंश का मूल्य भी जो है वो लिखा होगा। तो उस अंश पे जो मूल्य लिखा हुआ है, जैसे सौ रुपये लिखा हुआ है और उसने, उस व्यक्ति ने उस अंश को सौ रुपये में ही खरीदा है, तो उसे कहते हैं सम मूल्य पर निर्गमन। ठीक है, दूसरा जो होता है वो है प्रीमियम पर निर्गमन, यानी कि जब company अपने अंशों का निर्गमन उसके अंकित मूल्य से अधिक मूल्य पर करती है तो उसे अंशों का अधिमूल्य या फिर प्रीमियम पर निर्गमन कहते हैं। जैसे सौ रुपये के अंकित मूल्य वाले अंश को एक सौ दस रुपये में निर्गमित करना, यहाँ पर जो दस रुपये है वो अधिमूल्य कहलाएगा। सिंपल सा मतलब है कि जितना अंकित मूल्य है उससे बढ़ा हुआ मूल्य पर अगर निर्गमन हो रहा है तो उसे हम लोग कहते हैं प्रीमियम या अधिमूल्य पर निर्गमन। तीसरा लास्ट तरीका जो है वो है कि भुगतान की शर्तों पर। भुगतान की शर्तों का मतलब क्या हुआ कि company जो है वो भुगतान की शर्तों के अनुसार अंशों की पूरी रकम एक साथ या धीरे-धीरे अनेक किश्तों में मांग सकती है। ये किश्तें या याचनाएँ जो है वो share application, share allotment, share first call, share second call and share final call के समय देय होती हैं। Company इन याचनाओं की बकाया राशि पर ब्याज भी लगा सकती है तथा याचनाओं के अदत्त हो जाने पर अंशों को जब्त भी कर लेती हैं। देखिए यहाँ पे सिंपल सा मतलब है कि जो अभी हमने याचित पूंजी पढ़ा था, ठीक है, अभी जस्ट हमने पढ़ा है याचित पूंजी यानी कि company द्वारा मांगी गई पूंजी। तो company अपनी पूंजी जो है ये पांच, एक तरीके से उसकी हेडिंग है, ये पांच नामों से अपनी company जो है वो अपनी पूंजी मांगती। सबसे पहले शेयर एप्लीकेशन आता है, यानी कि जब जनता द्वारा शेयर को, अंशों को खरीदा जाता है, ठीक है, सबसे पहली पूंजी ये बिना मांगे एक तरीके से उसे मिल जाती है सिर्फ और सिर्फ अंश का निर्गमन करने के बाद। लेकिन उसके बाद क्या होता है, जब company मांगती है तो उसे हम लोग शेयर अलॉटमेंट कहते हैं। फिर उसके बाद company फिर मांगती है अपनी पूंजी तो उसे शेयर फर्स्ट कॉल, फिर मांगती है तो शेयर सेकंड कॉल, और लास्ट में फिर मांगती है तो शेयर फाइनल कॉल, इसे कहते हैं। Company इतने, इतने बार में, मतलब इन पांचों बार में अपनी पूंजी मांगती है। तो अगर, अगर company की इन, इन मांगी गई पूंजी पर अगर जो है कि जनता पैसा नहीं दे रही या फिर कोई भी जो अंशधारी है वो पैसा नहीं दे रहा है, यानी company की पूंजी नहीं दे रहा है, तो उस पर वो क्या कर सकती है, ब्याज लगा सकती है। जैसे होता है ना कि हम लोग का फीस कोई होता है, कोई रेंट होता है, अगर वो हम लोग को नहीं भरते तो उस पर फाइन लगने लगता है। तो सेम वही कि अगर company के, company जब मांग रही है, याचना कर रही है, उस टाइम पर कोई अंशधारी उसकी पूंजी का भुगतान अपने अंश जो उसने अंश लिया उसकी रकम का भुगतान नहीं कर पा रहा, तो company अगर चाहे तो ये शर्त रख सकती है कि अगर आप भुगतान नहीं करेंगे तो हम उस पर ब्याज लगाएंगे, या फिर अगर काफ़ी ज़्यादा बार भुगतान नहीं हो पाया है तो वो क्या कर सकती है, अंशों को जब्त कर सकती है, यानी कि उससे अपना अंश जो है वो छीन सकती है। तो ये भुगतान की शर्त पे निर्गमन होता है, ठीक। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन न्यूमेरिकल की दृष्टि से, उसमें हम लोग देखेंगे कि कौन कौन सी जनरल एंट्री की जाती है और जो हमारा बैलेंस शीट है वो कैसे बनाया जाता है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो please like share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.